नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल secretoflife पे। आज की वीडियो वृश्चिक राशि के लिए हम लेकर के आए हैं शनि स्पेशल। इसमें शनि के बारे में हम बात करेंगे क्योंकि शनि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेनेट आपके लिए बनते हैं, पूरे जीवन को प्रभावित करते हैं। परेशानी देने के लिए भी शनि बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, संघर्ष कराने के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट बना बन जाते हैं और सुख देने के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, क्योंकि याद रखिएगा पराक्रम के साथ साथ आपके सुख भाव के भी मालिक होते हैं। तो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सबसे पहले कि शनि आपको कैसा फल देते हैं, पूरे जीवन पर्यंत फल आपका स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक कैसा रहता है, बहुत बारीकी से इसको समझिएगा, तभी शनि का अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा। दूसरा हम बात करेंगे कि शनि को आप कैसे अनुकूल करें, कैसे आपको शनि को अनुकूल करना है, कैसे शनि आपको अच्छे रिजल्ट्स देंगे, क्योंकि शनि का गोचर और शनि की व्यवस्था पर ही सब कुछ निर्भर नहीं करेगा, वो गोचर से भी व्यवस्था से भी कैसा रिजल्ट्स कर रहे हैं ये आपके ऊपर भी निर्भर करेगा। तो कैसे शनि को अनुकूल करें। तीसरा, अब आपको कैसा फल देंगे शनि, जब ये 17 जनवरी 2023 को, सॉरी माफ कीजिएगा यहाँ पे 22 लिख दिया मैंने, 17 जनवरी 2023 को जब ये कुंभ राशि में जाएंगे तो कैसा ये फल देंगे, ढैया होगा या राजयोग होगा, इन सब चीजों पे हम चर्चा करेंगे और बहुत कम समय में एक एक चीज क्लियर करूंगा। आप वीडियो लास्ट तक देखिएगा, ये शनि बुलेटिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। देखिए, सबसे पहले आप देखते हैं कि शनि का फल कैसा रहता है आपके लिए, वृश्चिक राशि वालों के लिए, होल लाइफ के लिए शनि का फल कैसा होगा, इसको समझने के लिए पहले यह समझिए कि आप कैसे हैं, क्योंकि जब तक आप ये नहीं समझ जाएंगे कि क्या आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट और वीक पॉइंट है, तब तक आप शनि को नहीं समझ सकते और शनि के फल को भी नहीं समझ सकते। देखिए, अगर आप वृश्चिक राशि के हैं तो आपको इनोसेंट कह सकता हूं। एक पहलू जो आपका है वो है कि आप इनोसेंट हैं, आप इमोशनल हैं, आप दूसरों के लिए मददगार हैं, आप मदद करने की आदत से बाज नहीं आते, हमेशा दूसरों की मदद करने में लग ही जाते हैं। आप भावनात्मक हैं, बच्चों जैसा एक कैरेक्टर भी आपके अंदर विद्यमान है। आप कितनों भी बड़े हो जाइएगा, बचपना थोड़ा रहेगा आपके अंदर। उसके साथ साथ नेचर लविंग है, पहाड़ों से, पर्वतों से, झरनों से, नदियों से, छोटे छोटे पशुओं से, खरगोश से, है ना, आपको बहुत प्यार है, यू लव क्यूटनेस। उसके साथ साथ आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है सामाजिक भी हैं, लोगों के साथ हंसना बैठना बोलना बहुत पसंद है, लीडरशिप क्वालिटी अच्छी है, क्रिएटिव है, क्रिएशन भी आपका अच्छा है। ये सब आपका पॉजिटिव पहलू है। जो नेगेटिव पहलू है आपका, क्योंकि नेगेटिव पहलू के को समझे बिना आप शनि को अनुकूल नहीं कर सकिएगा। नेगेटिव पहलू में क्या है कि आपके अंदर जो एग्रेशन है, एग्रेशन गलत नहीं है, लेकिन गलत समय पे आ जाता है। गौर करिएगा मेरी बात पे, एग्रेशन इज नॉट रॉन्ग। आपके पास if you are aggressive there must be a reason that why you are aggressive. आपके पास वो रीजन है, फालतू का गुस्सा नहीं आता आपको, लेकिन एग्रेशन का रीजन तो है, पर एग्रेशन का एक्सप्रेशन गलत समय पर है। ये आपकी एक नेगेटिव पॉइंट है। दूसरा क्या है नेगेटिव पॉइंट आपका कि आप लोगों को क्षमा कम कर पाते हैं। हेल्पफुल एटीट्यूड भी आप में काफी है, कहीं ना कहीं आपका जो वीक पॉइंट है that is connected to your strong point, आपके स्ट्रांग पॉइंट से वो कनेक्टेड है। तो स्ट्रांग पॉइंट में क्या है कि इमोशनल काफी है, हेल्पफुल काफी है। अब ऐसे में कोई दिल तोड़ दे तो माफ भी नहीं करते हैं, तो ये नेगेटिव पॉइंट में आता है। आपका नेगेटिव पॉइंट कहीं ना कहीं पॉजिटिव पॉइंट से अट्रैक्टेड है, कनेक्टेड है। आप you can easily understand what I am telling, है ना। तो चूंकि गुस्सा आपको ज्यादा है, क्यों? क्योंकि आप इमोशनल हैं, आप हेल्पफुल हैं, तो जब भी कोई जालसाजी करता है या आपके मदद करने के बाद आपको धोखा देता है तो आपको एग्रेशन भी उतना ही आता है। लेकिन उस पर आपको गर्व नहीं करना है। अगर गर्व करेंगे तो ये नहीं हो पाएगा, शनि को अनुकूल नहीं कर पाएंगे। मतलब नेगेटिविटी पे आपको गर्व नहीं करना है। तो एग्रेशन हो, एग्रेसिव होना आपका थोड़ा नेगेटिव पॉइंट है। गलत समय पर एग्रेशन को प्रकट कर देना, जिससे आदमी बुरा मान जाता है और आपका बनता काम बिगड़ जाता है। प्रतिशोध की भावना, आदमी जैसा है वैसा आप एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। आप इस सच्चाई को नहीं समझ पाते हैं कि हाँ, हमको बदला नहीं जा सकता। जब मुझे नहीं बदला जा सकता, मैं ऐसा ही हूं, मैं सही सिद्धांतों पे चलता हूं, चाहे सही बात बोलता हूं, चाहे नुकसान हो चाहे फायदा हो, तो I can not be change. You are not accepting the changing. Specially आपको चमचागिरी करना पसंद नहीं है, स्पेशली अपने फायदे के लिए किसी के सामने गलत तरीके से झुकना पसंद नहीं है, गलत बात को दबा के रखना, नहीं बोल पाना, ये आपको पसंद नहीं है, चाहे आपको नुकसान ही क्यों ना हो जाए। तो you can not change yourself. You have to understand that no one can change himself. अगर आप खुद को नहीं बदल सकते तो सामने वाला भी खुद को नहीं बदल सकता। ये बात आपको समझना है, ये आपका नेगेटिव पॉइंट है, आप थोड़ा सा इस चीज को नहीं समझते हैं। तो ये जो नेगेटिव पॉइंट है, इसी को खत्म करने के लिए शनि का प्रयास रहता है आपका। देखिए, शनि जो आपको फल देते हैं, सबसे पहले पराक्रम भाव के देते हैं और फिर आपको सुख भाव के देते हैं। पराक्रम आपको जबरदस्त करवाते हैं। आप देखिएगा 35, 36 के एज तक जिंदगी का जो पहला फेज होता है, आपको बहुत स्ट्रगल रहता है, बहुत स्ट्रगल, बहुत पराक्रम आपको करना पड़ता है, तब जाकर के फिर सुख भाव के भी मालिक यहां शनि बनते हैं। तो ये स्ट्रगल्स जो बनते हैं आपके लिए, शनि आपके पॉजिटिव गुणों से बहुत प्रभावित होते हैं। आपको सच बोलूं तो शनि को लोग मंगल का शत्रु मानते हैं, लेकिन मंगल आपका लग्नेश होता है और मंगल की कई गुण को शनि पसंद करते हैं। तो शनि को मंगल का गुण पसंद है। आपका जो पॉजिटिव पहलू है सब शनि को पसंद है कि आप समाज के लिए सोचते हैं, लोगों के लिए सोचते हैं, इमोशनल हैं, नेचर लविंग हैं, ये सब सब शनि लाइक करते हैं आपके लिए। इसीलिए शनि आपको बहुत ऊपर ले जाना चाहते हैं। ये प्रकृति का खेल है। देखिए, पराक्रम और सुख भाव का मालिक आपकी कुंडली में शनि को बनाया है प्रकृति ने, क्योंकि पराक्रम करा करके, परेशानी दे करके आपको निखारते हैं शनि, आपके नेगेटिव पॉइंट को खत्म करते हैं और फिर तैयारी में रहते हैं शनि कि सुख भाव के सारे पॉइंट दें। क्योंकि लैंड, प्रॉपर्टी, ये फोर्थ हाउस कितना इंपॉर्टेंट है। ये लैंड है, यहां प्रॉपर्टी है, यहां व्हीकल है, यहां अगर फोर्थ हाउस को निकाल दो तो जिंदगी में आधे से ज्यादा सुख निकल जाएंगे आपके। तो इसलिए इस भाव का भी शनि आपको सुख देते हैं।
पर आपको अनुकूल बनाने के लिए क्या करना है। तो शनि का जो रिजल्ट है, सबसे पहले पहला क्वेश्चन का जवाब, पहले पराक्रम फिर बहुत अच्छा रिजल्ट करेंगे, लेकिन तब जब शनि जो चाह रहे हैं नेगेटिविटी को खत्म करना, आप खत्म करिए, क्योंकि अगर आप खत्म करेंगे तो वृश्चिक राशि को ऊपर, बहुत ऊपर ले जाने में शनिदेव का भी हाथ होता है। इस चीज को नोट करिएगा। स्पेशली 35 36 के एज के बाद बड़े से बड़े काम करके वृश्चिक राशि वाले, वृश्चिक लग्न वाले दिखाते हैं। हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी का भी जो है वृश्चिक लग्न की ही कुंडली है, अगर मैं इंटरनेट पर बिलीव करूं तो। तो ये बहुत बड़े बड़े लोग होते हैं। अभी शनि को देखिए अनुकूल करने के लिए आपको नेगेटिव पॉइंट को खत्म करना है। आपको क्या करना है, एग्रेशन पर काबू रखना है, गुस्से को पालना सीखना है और सही समय पर गुस्से का इजहार करना है, सही मात्रा में करना है, और सबसे अधिक आदमी को हमेशा बदलने का प्रयास नहीं करना है, क्योंकि हर आदमी अपनी राशि, अपनी कुंडली, अपने लगन के हिसाब से है। You can not change them, ठीक है। और एक चीज और समझिए, अगर हर राशि दुनिया, हर आदमी दुनिया में एक जैसा हो जाएगा, ये दुनिया नीरस हो जाएगी। हर आदमी यहाँ अलग है, अलग सोच का है, तभी ये दुनिया में इंजॉयमेंट है, एक्साइटमेंट है, इस चीज़ को समझिएगा। तो इसलिए सबको बदलने की कोशिश नहीं करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो शनि का परिणाम आपके लिए ज़्यादा अनुकूल होगा, शनि आपके लिए ज़्यादा फ्रूटफुल होंगे। जो भी नेगेटिविटी बताया मैंने उसको कंट्रोल कीजिए और उसके साथ साथ हनुमान जी और शिव जी की आराधना करिए। तो एग्रेशन को कंट्रोल करना, प्रतिशोध की भावना को कंट्रोल करना, एक्सेसिव नेचर, मदद उसको भी नहीं करनी है जो मदद के बिल्कुल लायक नहीं है, ये भी शनि चाहते हैं आपसे। और उसके साथ साथ जो मैंने बताया भगवान शिव की और हनुमान जी की आराधना करिए। ये तीन चार चीजें अगर आप करते हैं शनि अनुकूल होने लगेंगे आपके लिए। अब है कि कैसा रिजल्ट करेंगे। देखिए कुंभ राशि में जब शनि बैठते हैं, बैठेंगे, वृश्चिक लग्न के अगर आप हैं तो रिजल्ट्स ज्यादा अच्छा करेंगे, क्योंकि ये फोर्थ हाउस में बैठेंगे, लग्न से ढैया नहीं लगती, राशि से लगती है। तो लग्न में इनका रिजल्ट्स ज्यादा अच्छा रहेगा। चांसेस है कि आपको लैंड प्रॉपर्टी से रिलेटेड रिजल्ट बढ़िया करेंगे, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि करेंगे, आपके प्रोफेशन में आपको अच्छा ग्रोथ मिलता हुआ दिखाई देगा। अगर लग्न के हैं तो ये अच्छे परिणाम आपको ज़्यादा मिलेंगे। अगर राशि है वृश्चिक, चंद्र राशि है वृश्चिक, तो आपको ढैया भी लगेगी और शश योग का भी निर्माण होगा। अगर आपकी राशि वृश्चिक है तो शनि की रेमेडीज को करते रहिएगा, थोड़ा परेशानी ये दे सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि ढैया लगेगी तो प्रोफेशन हाउस पर दृष्टि, लगन पर दृष्टि। पर हाँ, एक चीज़ बता देता हूँ किसको कैसा रिजल्ट मिलेगा। मैंने बता दिया कि शनि का अनुकूल और प्रतिकूल प्रभाव केवल शनि पर निर्भर नहीं करता, शनि के गोचर पर भी नहीं, आप पर भी करता है। शनि मैच्योर्ड करने के लिए ही ये सारी प्रॉब्लम्स देते हैं। अगर आप में मैच्योरिटी ज़्यादा से ज़्यादा आ गई है तो शनि के नेगेटिव प्रभाव भी कम पड़ेंगे। और एक चीज, शनि का अनुकूल प्रभाव को पाने के लिए पराक्रम के मालिक शनि है, पराक्रम में कमी मत करिएगा। तो आशा करता हूं वीडियो को आपके लिए क्लियर कर पाया। रेमेडीज में हनुमान जी शिव जी की आराधना करिए और जो भी नेगेटिव चीजें बताया उसको कंट्रोल करिए, शनि का रिजल्ट आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और देखिए ये गोचर आधारित व्यवस्था है, इसके साथ साथ आपकी कुंडली कैसी है, नवग्रह की स्थिति कैसी है, महादशा किसकी चल रही है, अंतर्दशा किसकी चल रही है, अष्टक वर्ग की पोजीशन, षडबल की पोजीशन, ये सब डिसाइड करेगी कि आने वाला समय कैसा रहेगा। ज़्यादा परेशानी में हो वीडियो अपना कुंडली में एनालिसिस जरूर करा लीजिएगा। अगर आप हमसे कराना चाहें आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, वहां कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कहीं और अच्छा लगे वहां भी करा सकते हैं। Thank you so much. Like share करके वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।